हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल दी Exam helper में। तो दोस्तों बहुत ही बड़ी जो है खुशखबरी निकल कर आ रही है आपके लिए। फाइनली जो है आपकी vacancy आ चुकी है, छब्बीस हज़ार तीन सौ बयालीस पद आ चुके हैं उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल भर्ती के। बिल्कुल झूठ नहीं बोल रहा हूँ, बिल्कुल ऑफिशियल नोटिस आपको दिखा देता हूँ कब से इसके फॉर्म भरे जाएंगे, एज कितनी मांगी गई है, योग्यता क्या है, फिजिकल मेडिकल सब बताने वाला हूँ। खुशखबरी निकल कर आ रही है। सबसे पहले चलिए आपको दिखा देता हूँ कि मैं सच बता रहा हूँ कि झूठ बोल रहा हूँ, आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर लिए चलता हूँ मैं। तो दोस्तों देखिए, ये आपको ऑफिशियल वेबसाइट दिख रही होगी यूपी पुलिस की। तो यहाँ पर देखिए सात तारीख की डेट में आपको दिख रहा होगा आरक्षी नागरिक पुलिस के छब्बीस हज़ार दो सौ एवं फायरमैन के एक सौ बहत्तर पदों को सीधी भर्ती से भरे भरे जाने हेतु टेंडर के माध्यम से निविदाएं आमंत्रित की गई हैं। तो दोस्तों बिल्कुल vacancy आ चुकी है, पूरी डिटेल में देने वाला हूं आपको, क्या सिलेबस रहेगा, क्या एज रहेगी, क्या आपका कैसे कैसे भर्ती हुई, क्या पेपर में पूछा जाएगा, सब कुछ बताने वाला हूँ। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिए। चलिए हम नोटिस देख लेते हैं जो ऑफिशियल नोटिस आए। यहाँ पर देखिए, जूम कर देता हूँ मैं थोड़ा इसको, आपको क्लियर दिख जाएगा। ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है दोस्तों कि उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड, ठीक है, लखनऊ करके। यहाँ पर लिखा है कि विज्ञप्ति आरक्षी नागरिक पुलिस के छब्बीस हज़ार दो सौ दस एवं फायरमैन के एक सौ बहत्तर पदों को सीधी भर्ती से भरे जाने हेतु ओपन टेंडर। अभी इन लोगों ने क्या किया है, टेंडर मंगाया है। जो कंपनी आपका पेपर कराएगी, जो कंपनी जो होती है आपका पेपर कराने वाली, उनके लिए इन्होंने ये नोटिस निकाला है कि हमें इतने पदों पर भर्ती करनी है और आप हमसे आइए हमारा पेपर कराइए। तो इसके लिए उन्होंने डेट दे रखी है कि सत्ताईस तारीख तक इनका जो है टेंडर भरा जाएगा और उसके बाद जो है आपका एग्ज़ाम लिया जाएगा। अभी मैं आगे बताने वाला हूँ आपका एग्ज़ाम कब होगा, कितने कब तक आपका एग्ज़ाम हो सकता है, क्या क्या एग्ज़ाम में मांगा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए छब्बीस हज़ार इतने पद और इतने पद। और आगे हम देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़। ये देखिए रिक्वेस्ट प्रपोजल है ये, ठीक है। इसमें देखिए आपका क्या क्या होने वाला है। तो देखिए सबसे पहले जो है आपका ऑफलाइन रिटर्न एग्ज़ाम होगा, जिसमें बीस लाख, कम से कम बीस लाख जो विद्यार्थी हैं उनको बुलाया जाएगा और आपका O M R based test होगा ऑफलाइन, ठीक है, ऑफलाइन टेस्ट होगा और दौड़ वगैरह होगी। और यहाँ पर देखिए डेट दे रखी है, ये इतनी डेट को इन्होंने आवेदन मांगा है। साथ ही साथ देखिए यहाँ पर बोला गया कि बीस लाख जो है स्टूडेंट फॉर्म भरेंगे, जिसमें से पिचासी हज़ार को जो है D V P S T के लिए बुलाया जाएगा और उसके बाद एक फाइनल मेरिट लिस्ट आपकी बनेगी। दोस्तों चलिए मैं पूरी डिटेल में आपको बता दूँ कब से इसके आवेदन फॉर्म स्टार्ट होंगे, एज क्या मांगी गई है, ठीक है। तो दोस्तों देखिए मैं अभी बताने वाला हूँ आवेदन तिथि, एज, योग्यता, physical, medical, exam pattern, syllabus, salary. तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए आवेदन तिथि, अगर एप्लीकेशन इसके स्टार्ट होने की बात करें तो फरवरी दो हज़ार बाईस से इसके फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएंगे और इसका जो पेपर ऑफलाइन रिटर्न एग्जाम होगा वो मार्च या अप्रैल में आपको देखने को मिल जाएगा। वहीं अगर हम इसके एज लिमिट की बात करें कि एज क्या मांगी गई है, तो दोस्तों एज जो मांगी गई है आपकी वो मांगी गई है अट्ठारह से बाईस, ठीक है। जो लास्ट ईयर का नोटिफिकेशन आया था उसके अकॉर्डिंग अठारह से बाईस थी। वहीं फीमेल के लिए अठारह से पच्चीस और S C S T O B C को पाँच वर्ष की छूट, ठीक है, ये थी। और दोस्तों अगर इसका नोटिफिकेशन आता है तो उसमें हमने कहीं ना कहीं नोटिस में देखने को मिलेगा कि इतने साल की छूट दी गई। लास्ट ईयर भी हमें लगभग दो साल की छूट दी गई थी, इस साल भी हमें ऐसा देखा जा सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं इसकी फ़ीस कितनी रखी गई है। तो फीस देखिए जनरल ओबीसी अदर स्टेट वालों के लिए चार सौ रुपये, एस सी एस टी की इससे थोड़ी कम रखी जाती है, ठीक है। वहीं हम योग्यता की बात करें तो कौन कौन इसका फॉर्म भर सकते हैं, तो कोई भी विद्यार्थी जिसने बारहवीं पास कर रखा है, किसी भी राज्य से हो, किसी भी स्टेट से हो, किसी भी केंद्र से हो, कोई भी ऑल इंडिया की vacancy है, कोई भी कहीं से भी इसका फॉर्म भर सकता है, कोई भी बारहवीं पास विद्यार्थी इसका फॉर्म भर सकता है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं फिजिकल में क्या होगा। फिजिकल में आपकी दौड़ वगैरह में क्या क्या देखा जाएगा, D B P S T में क्या होगा। तो देखिए आपकी हाइट नापी जाएगी मेल की, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस और एससी के लिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर। अगर अगर बात करें हाइट जो मेल होगा, मेल कैंडिडेट एसटी के लिए एक सौ साठ रखी गई है, ठीक है। अगर हाइट पुरुषों की बात करें तो एसटी को छोड़ के बाकी सबकी एक सौ अड़सठ, एसटी वालों की एक सौ साठ। महिलाओं की बात करें एक सौ बावन और एसटी की महिलाओं की बात करें तो एक सौ सैंतालीस हाइट होनी चाहिए। चलिए हम सीने की बात कर लेते हैं, चेस्ट, तो मेल का होना चाहिए पुरुषों का सेवेंटी नाइन से चौरासी सेंटीमीटर, यानी कि पाँच सेंटीमीटर का फुलाव, और एसटी वालों के लिए सतहत्तर से बयासी मांगा गया है, ठीक है। वहीं फीमेल में चेस्ट नहीं मांगा जाता, वजन मांगा जाता है जो कि चालीस किलोग्राम आपका होना चाहिए। रनिंग की बात कर लें तो रनिंग देखिए जो पुरुष हैं उनको पच्चीस मिनट में जो है फोर पॉइंट एट किलोमीटर दौड़ना होगा, और जो महिला महिला अभ्यर्थी हैं उनको चौदह मिनट में टू पॉइंट फोर किलोमीटर दौड़ना होगा। चलिए सिलेक्शन प्रोसेस आपका क्या क्या होगा, किस किस स्टेट से होकर आपको गुजरना होगा। तो देखिए सबसे पहले आपका फॉर्म भराया जाएगा, उसके बाद आपका लिखित परीक्षा होगी ऑफलाइन, ठीक है, जिसके लिए जो है ये लोग लगभग पाँच हज़ार क्वेश्चन सेट करने वाले हैं, यानी कि आपका दिन, आपका जो पेपर है दो से तीन शिफ्ट में चलने वाला, दो से तीन दिन चलेगा, ठीक है। इसके बाद देखिए तीसरे नंबर पर आपका डीबी होगा, माप तोल वगैरह, यानी कि फिर शारीरिक टेस्ट वगैरह होगा, और फिर उसके बाद आपको दौड़ के लिए बुलाया जाएगा, फिर उसका मेडिकल होगा, फिर उसके बाद आपकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। दोस्तों मैं बता देता हूँ पूरा पूरा सैलरी भी बताऊँगा आपको, क्या सैलरी दी जाती है, ट्रेनिंग के समय क्या दी जाती है, ज्वाइनिंग के समय क्या दी जाती है, और फिर प्रमोशन के समय क्या मिलती है, ठीक है। इसके बाद देखिए एग्जाम पैटर्न क्या रहने वाला है, तो लिखित परीक्षा होगी आपकी, डेढ़ सौ प्रश्न का प्रश्न पत्र होंगे, डेढ़ सौ प्रश्न होंगे आपके टोटल, एक प्रश्न दो नंबर का हुआ, कुल नंबर होंगे तीन सौ। नेगेटिव मार्किंग रखी गई है जीरो पॉइंट फाइव अंक, एक बटा चार, और टाइम आपको दिया जाएगा टोटल दो घंटे। तो ये हो गया आपका एग्जाम पैटर्न। अब सिलेबस की बात करें तो सिलेबस में आपका देखिए दोस्तों हिंदी पूछा जाएगा सैंतीस नंबर का, जी के जी एस अड़तीस नंबर का, मैथ और रीजनिंग अड़तीस नंबर का, रीजनिंग सैंतीस नंबर का, और कुल जो प्रश्न होंगे डेढ़ सौ और टोटल हो गया तीन सौ नंबर का। ये हो गया आपका सिलेबस, ठीक है। चलिए मेडिकल की हम बात कर लें तो मेडिकल में देखिए क्या क्या चेक होता है आपका। एक तो आपकी आंखें चेक होती हैं, एक आपका नौकनी चेक होता है, घुटने यानी कि, और एक फ्लैट फुट चेक होता है, कान चेक होते हैं, आपके हाथ पैर टूटे नहीं होना चाहिए, और कुछ अदर चेकअप भी आपके होते हैं। तो ये सब चीज़ें आपकी होना चाहिए फिट, तभी आप इसका फॉर्म भरें, अन्यथा ना भरें। चलिए अब हम सैलरी की बात कर लेते हैं। तो दोस्तों सैलरी बताने से पहले बताऊंगा, इसके पहले मैंने यूपी लेखपाल और यूपीएसआई से रिगार्डिंग अपडेट डाली है, वो अगर आपने नहीं देखी तो उसको जाके चैनल पर देख लीजिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि जल्द ही हम आपके लिए जीके की सीरीज़ शुरू करने वाले हैं, जो कि आपको डायरेक्ट आपके एग्जाम में देखने को मिलेगी। तो उसके लिए आप जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए हम सैलरी की बात कर लेते हैं। ये मैं उस आधार पर बता रहा हूँ, मेरा दोस्त लास्ट ईयर इसमें पहली बार में अटैम्प्ट हुआ था राघवेंद्र सिंह तोमर, तो उसके बिहाफ पर मैं बता रहा हूँ, उससे मैंने जानकारी ली है, तो उसने मुझे बताया इस इस तरीके से मुझे सैलरी मिलती है। देखिए ट्रेनिंग में उसे थी पच्चीस हज़ार मंथ मिल रहे थे, जब उसकी पोस्टिंग हुई तो उसे सत्ताईस हज़ार यानी कि दो हज़ार रुपये बढ़कर मिले, और वर्तमान में उसको जो है बत्तीस हज़ार तीन सौ निन्यानवे रुपये इसकी सैलरी होती है। और इसके जो कुछ पेंशन वगैरह का फंड करता है उसके बाद उसे उनतीस हज़ार तीन सौ निन्यानवे सैलरी जो है देखने को मिल जाती है। ठीक है, तो दोस्तों पूरी जानकारी मैंने आपको इस वीडियो में दे दी है। अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। ठीक है, और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा इसी तरह की और इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए यूपी पुलिस एग्जाम से जुड़ी, और साथ ही साथ जीके के जीके की सीरीज भी हम लेके आने वाले हैं, तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।